Hello friends, welcome to my YouTube channel PK smart study. Daily current affairs के वीडियो सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज है 4 मार्च 2020। 4 मार्च 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व श्रवण दिवस यानी कि वर्ल्ड हियरिंग डे कब मनाया गया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी 3 मार्च। विश्व श्रवण दिवस हर साल 3 मार्च को मनाया जाता है। यह दिन बहरापन और सुनवाई हानि को रोकने और दुनिया भर में कान और सुनवाई देखभाल को बढ़ावा देने के बारे में जागरूकता बढ़ाता है। थीम है 2020 का don't let hearing loss limit you. Theme एक बार और नोट कर लें आप, don't let hearing loss limit you. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। हाल ही में कौन सा विश्वविद्यालय खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2020 का विजेता रहा? इसका सही answer option number A Punjab university. हाल ही में पंजाब यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2020 का विजेता रहा। भारत की तेज धाविका दुती चंद ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में अपना दूसरा गोल्ड मेडल जीत लिया। इन्होंने 100 मीटर की दौड़ में गोल्ड जीतने के बाद 1 मार्च 2020 को 200 मीटर में भी बाजी अपने नाम की। उड़ीसा के भुवनेश्वर में पहला खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2020 का आयोजन किया गया। इन खेलों का आयोजन 21 फरवरी 2020 से 1 मार्च 2020 के बीच किया गया था। अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर कर जरूर कर दें। साथ ही में हमारे टेलीग्राम चैनल pk smart study को भी ज्वाइन कर लें। पंजाब यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है। चलिए आपको पंजाब के बारे में बताते हैं। पंजाब का गठन 31 अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ को हुआ था। वर्तमान मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। गवर्नर हैं Shri B P Singh Badnore. Capital Chandigarh. First CM Gopi Chand Bhargava. First governor Chandulal Madhavlal Trivedi. Lok Sabha seat 13, Rajya Sabha seat 7, total district है 22। स्टेट ट्री है शीशम, फ्लावर है ग्लैडियोलस, एनिमल है ब्लैक बक, स्टेट बर्ड है बाज। स्टेट डांस की बात करें तो भांगड़ा और गिद्दा। नेशनल पार्क है अबोहर, बीर मोती, डैम्स है डैमसेल और रंजीत सागर। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं। ये मैप में पंजाब। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। न्यूजीलैंड के कौन से तेज गेंदबाज भारत के कप्तान विराट कोहली को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10 बार आउट करने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं? इसका सही answer option number B Tim Southee. New Zealand के पेसर टिम साउथी भारत के कप्तान विराट कोहली को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10 बार आउट करने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं। टिम साउथी ने कोहली को 3 बार टेस्ट में, 6 बार वनडे में और 1 बार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में आउट किया है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये न्यूजीलैंड के तेज गेंदबाज टिम साउथी।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय अभ्यारण्य को हाल ही में इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य। भारत सरकार ने राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया है। इस अभ्यारण्य में गंगा डॉल्फिन और गंभीर रूप से लुप्तप्राय घड़ियाल पाए जाते हैं। इस प्रजाति के लगभग 75% घड़ियाल इस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। यह इनका प्राकृतिक आवास माना जाता है। इको सेंसिटिव जोन घोषित होने पर यहाँ किसी प्रकार की कमर्शियल गतिविधि नहीं की जाएगी। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। हाल ही में विश्व वन्य जीव दिवस यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे कब मनाया गया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, तीन मार्च। हर साल तीन मार्च को विश्व स्तर पर मनाया जाता है और सतत विकास लक्ष्य बारह के साथ निकटता से जुड़ा हुआ है, जो पानी के बिना जीवन और जो समुद्री प्रजातियों पर ध्यान केंद्रित करता है और समुद्री वन जीवों की समस्याओं, महत्वपूर्ण मुद्दों को हमारे रोज़मर्रा के जीवन पर प्रकाश डालता है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे का थीम है sustaining all life on earth. Theme है दो हज़ार बीस का sustaining all life on earth. चलिए चलते हैं आपको मार्च के सारे इंपॉर्टेंट डे रिवीजन कराते हैं। एक मार्च को सिविल अकाउंट्स डे, एक मार्च को जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, एक मार्च को वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे, तीन मार्च को वर्ल्ड हियरिंग डे, तीन मार्च को ही वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी यानी कि नाडा ने हाल ही में किस भारतीय मुक्केबाज पर लगाया गया एक साल का प्रतिबंध हटा दिया है? इसका सही answer option number D, Sumit Sangwan. पूर्व एशियाई रजत पदक विजेता मुक्केबाज सुमित सांगवान ने राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी की सुनवाई में यह साबित कर दिया कि उन्होंने अनजाने में प्रतिबंधित पदार्थ का सेवन किया था, जिसके बाद उन पर लगा एक साल का डोपिंग प्रतिबंध हटा दिया गया है। सांगवान को दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का प्रतिबंधित सूची में शामिल पदार्थ के सेवन का दोषी पाया गया था। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं सुमित सांगवान। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। हाल ही में नोकिया ने किसको अपना नया अध्यक्ष और सीईओ बनाने की घोषणा की है? इसका सही answer option number A, Pekka Lundmark. Pekka Lundmark को नोकिया का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी और अध्यक्ष बनाए जाने की घोषणा की गई है। पेक्का की नियुक्ति नोकिया के वर्तमान अध्यक्ष और सीईओ राजीव सूरी के स्थान पर की गई है, जो इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस तक इस पद पर कार्य करेंगे। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये हम ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं नोकिया के अगले नए अध्यक्ष और सीईओ पेक्का लुंडमार्क। चलिए चलते क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। हाल ही में जम्मू शहर के ऐतिहासिक सिटी चौक का नाम बदलकर क्या रखा गया है? इसका सही answer option number A, Bharat Mata Chowk.
जम्मू और कश्मीर के पुराने जम्मू शहर के ऐतिहासिक सिटी चौक का नाम बदलकर भारत माता चौक कर दिया गया है। यह फैसला भाजपा यानी कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली जम्मू नगर निगम द्वारा जनरल हाउस में इस संबंध प्रस्ताव पारित करने के बाद किया गया। इस चौके पर इस चौक पर हर साल यहाँ के लोगों द्वारा गणतंत्र और स्वतंत्रता दिवस पर तिरंगा फहराया जाता है। इसके अलावा शहर में पंचतीर्थ के पास शुरू होने वाले सर्कुलर रोड के चौक का नाम बदलकर पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के सम्मान में अटल जी चौक कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू कश्मीर की कैपिटल है जम्मू एंड श्रीनगर। जम्मू है विंटर कैपिटल, श्रीनगर है समर कैपिटल। यहाँ के उपराज्यपाल हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। बात करें जम्मू कश्मीर के, जम्मू कश्मीर इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को हाल ही में यूनियन टेरिटरी यानी कि यूनियन टेरिटरी बना है। चलिए चलते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, ये भारत माता चौक जो कि जम्मू शहर का एक ऐतिहासिक सिटी चौक था, जिसका नाम बदलकर भारत माता चौक कर दिया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव हाल ही में किस राज्य में शुरू हुआ? इसका सही answer option number D Uttarakhand. अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव हाल ही में उत्तराखंड राज्य में शुरू हुआ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा ऋषिकेश उत्तराखंड में अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का उद्घाटन किया गया। सप्ताह भर चलने वाले इस आयोजन में ग्यारह देशों के योग शिक्षक और चिकित्सक हिस्सा ले रहे हैं। योग महोत्सव ऋषिकेश में एक मार्च से सात मार्च तक हर साल आयोजित किया जाता है। चलिए अब आपको उत्तराखंड के बारे में बताते हैं। उत्तराखंड का गठन 9 नवंबर 2000 को हुआ था। वर्तमान मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। गवर्नर है Shrimati Baby Rani Maurya. Capital Dehradun. First CM Nityanand Swami, first governor S S Barnwal. Lok Sabha seat पाँच, राज्यसभा सीट तीन, टोटल डिस्ट्रिक्ट है थर्टीन। स्टेट ट्री है लालीगुरांस, फ्लावर है Brahma Kamal, animal alpine musk deer, state bird है हिमालयन मोनल। फेमस वैली यानी कि फूलों की घाटी जो कि उत्तराखंड में है, शांति घाटी जो कि केरला में है। मेन डांस है भरतनाट्यम, पांडव नृत्य। मेन रिवर अलकनंदा, भागीरथी, धौली गंगा, गंगा कोसी और मंदाकिनी। नेशनल पार्क की बात करें तो राजाजी, जिम कॉर्बेट और नंदा देवी और गंगोत्री। डैम से टेहरी, भीमताल और रामगंगा। उत्तराखंड से राज्य के बारे में बात है, चाइना है नॉर्थ में, नेपाल है ईस्ट में, हिमाचल प्रदेश है नॉर्थ वेस्ट में, उत्तर प्रदेश है साउथ में, हरियाणा है साउथ वेस्टर्न कॉर्नर पे। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं, यह मैप में उत्तराखंड। चलते क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। हाल ही में सरकार ने डीजल वितरण के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? इसका सही answer option number C, fuel Humsafar.
मंत्री संतोष गंगवार ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में हाउसिंग सोसाइटी, होटलों और अस्पतालों के दरवाजे पर डीजल की डिलीवरी के लिए फ्यूल हमसफ़र नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। हाल ही में किसने विश्वविद्यालय और कॉलेजों में स्नातक छात्रों के लिए जीवन कौशल पाठ्यक्रम विकसित किया है? इसका सही answer option number B UGC. विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी ने विश्वविद्यालय और कॉलेजों में स्नातक छात्रों के लिए जीवन कौशल पाठ्यक्रम विकसित किया है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने यह जानकारी दी। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। हाल ही में किस देश ने दो प्रक्षेपित मिसाइलों का परीक्षण किया जिसमें लगभग 240 किलोमीटर की रेंज और लगभग 35 किलोमीटर की ऊंचाई वाली मिसाइलें थी? इसका सही answer option number B North Korea. उत्तर कोरिया ने 2 मार्च को अपनी पूर्वी समुद्र में दो छोटी दूरी की मिसाइलों का प्रक्षेपण किया। दक्षिण कोरियाई अधिकारियों ने जानकारी दी। मिसाइलों की रेंज लगभग 240 किलोमीटर और ऊंचाई लगभग 35 किलोमीटर थी। उन्हें कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल बनाने का अनुमान है। चलिए आपको नॉर्थ कोरिया के बारे में बात हैं। नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है प्योंगयांग, प्रेसिडेंट हैं किम जोंग उन, करेंसी है North Korean won, national day नौ सितंबर, हाईएस्ट माउंटेन है Mount Paektu, largest lake Haeun lake, national bird की बात करें तो गोशवाक, फ्लावर है किम जोंगिला, पार्लियामेंट नेम है supreme people's assembly, world's largest stadium जो कि रुंगराडो जो कि नॉर्थ कोरिया में है। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं। यह मैप में नॉर्थ कोरिया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अमित शाह ने किस शहर में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी क्षेत्रीय हब परिसर का उद्घाटन किया? इसका सही answer option number A Kolkata. केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अमित शाह ने कोलकाता पश्चिम बंगाल में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड क्षेत्रीय हब परिसर का उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य बहादुर एनएसजी जवानों को पर्याप्त सुविधाएं प्रदान करना है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं गृह मंत्री अमित शाह जो कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड क्षेत्रीय हब परिसर का उद्घाटन करते हुए। चलिए चलते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। बहुभाषी अतुल भारत वेबसाइट हाल ही में किन भाषाओं में लॉन्च की गई है? इसका सही answer option number D all of the above. केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने नई दिल्ली में बहुभाषी अतुल भारत वेबसाइट का शुभारंभ किया। इस वेबसाइट को अंग्रेजी और हिंदी में होस्ट किया गया। यह वर्तमान में चीनी, अरबी और स्पेनिश में भी लॉन्च किया गया है ताकि वेब और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आगंतुकों को प्रभावी ढंग से जोड़ा जा सके। भविष्य में इसका वैश्विक भाषाओं में अनुवाद किया जाएगा। चलिए चलते हैं, आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं प्रहलाद सिंह पटेल जो कि संस्कृत राज्य और केंद्रीय पर्यटन मंत्री हैं।
चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। भारतीय पुरुष हॉकी टीम को हाल ही में जारी एफआईएच रैंकिंग में कौन सा स्थान मिला है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चौथा स्थान। एफआईएच प्रो हॉकी लीग में भारतीय हॉकी टीम द्वारा किए गए अच्छे प्रदर्शन के बाद भारतीय टीम चौथी रैंकिंग पर पहुंच गई है। एफआईएच की ताज़ा रैंकिंग में विश्व चैंपियन बेल्जियम का शीर्ष स्थान बरकरार है, जिससे जनवरी में ऑस्ट्रेलिया को सिडनी में हराकर शीर्ष स्थान वापस हासिल कर लिया था। ऑस्ट्रेलिया दूसरे और हॉलैंड तीसरे स्थान पर है। एफआईएच की बात करें तो एफआईएच का फुल फॉर्म है फेडरेशन इंटरनेशनल डी हॉकी। चलिए चलते हैं आज के स्टैटिक जी के क्वेश्चन की तरफ। मोहम्मद गोरी को निम्नलिखित में शासकों में से किसने सबसे पहले हराया था? इसका सही answer option number D, Bhima द्वितीय। चलते हैं आज के आंसर ऑफ एसटीडी क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य ने सरकारी कर्मचारी की सेवानिवृत्ति की आयु साठ वर्ष से घटाकर अट्ठावन वर्ष कर दी है? इसका सही answer option number B, Punjab. चलते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। राफेल नडाल ने हाल ही में किस स्पर्धा में जीत दर्ज करके अपने कैरियर का पचासीवां एकल टेनिस खिताब जीता है? इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ऐसे ही daily current affairs video के लिए आप अपने चैनल pk smart study को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.